नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपको केकेआर और सीएसके के बीच खेला गया आज का रोमांचक मुकाबला पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, आज ipl 2023 में तैतीसवां मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर और चेन्नई सुपर किंग के बीच खेला गया, जिसमें कोलकाता नाइट राइडर के कप्तान नीतीश राणा ने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला लिया और चेन्नई सुपर किंग को बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया। चेन्नई की शुरुआत शानदार रही। चेन्नई ने पावर प्ले में ही बिना कोई विकेट खोए उनसठ रन बना डाले और पहले विकेट के लिए ऋतुराज गायकवाड़ और डेवन कॉनवे में तिहत्तर रन की शानदार पार्टनरशिप हुई। दोनों ही बल्लेबाज ने शुरू से आके हर तरफ़ शॉट खेले और टीम को शानदार शुरुआत दिलाई। आठवें ओवर में बॉलिंग करने आए सुयश शर्मा ने ऋतुराज गायकवाड़ को क्लीन बॉल कर कोलकाता नाइट राइडर को पहली सफलता दिलाई। गायकवाड़ ने 20 गेंदों पर 35 रन की पारी खेली, जिसमें दो चौका और तीन छक्का शामिल था। गायकवाड़ के आउट होने के बाद अजिंक्य रहाणे बल्लेबाजी के लिए आए। अजिंक्य रहाणे आज कुछ अलग ही सोच के साथ आए थे। उन्होंने आते ही हर तरफ़ शॉट खेलना शुरू कर दिया। हालाँकि इसी बीच डेवन कॉनवे का अर्धशतक भी पूरा हो गया। कॉनवे ने इस पारी में 40 गेंदों पर छप्पन रन बनाए और तेरहवें ओवर में वरुण चक्रवर्ती की गेंद पर वाइस को कैच थमाकर पवेलियन लौट गए। कॉनवे इस पारी में चार चौका और तीन छक्का भी लगाया। कॉनवे के आउट होने के बाद शिवम दुबे बल्लेबाजी के लिए आए। शिवम दुबे और अजिंक्य रहाणे ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की। शिवम दुबे महज 20 गेंद पर अपना अर्धशतक पूरा कर लिया और 18वें ओवर में आए कुलवंत के गेंद पर जेसन रॉय को कैच थमाकर पवेलियन लौट गया। शिवम दुबे ने 21 गेंदों 50 रन की ताबड़तोड़ पारी खेली, जिसमें दो चौका और पांच छक्का शामिल था। एक तरफ़ से अजिंक्य रहाणे भी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे थे। शिवम दुबे के आउट होने के बाद रविंद्र जडेजा बल्लेबाजी के लिए आए। जडेजा भी आठ गेंदों पर अठारह रन की पारी खेली, जिसमें दो छक्का शामिल था। जडेजा अंतिम ओवर में कुलवंत कजोरलिया के गेंद पर रिंकू सिंह को कैच थमाकर पवेलियन लौट गए। अजिंक्य रहाणे ने इस मैच में उनतीस गेंदों पर इकहत्तर रन की धमाकेदार पारी खेली, जिसमें छह चौका और पांच छक्का शामिल था। जडेजा के आउट होने के बाद एम एस धोनी बल्लेबाजी के लिए आए। धोनी ने तीन गेंदे खेले और दो रन बनाए। इस तरह से डेवन कॉनवे, अजिंक्य रहाणे और शिवम दुबे के ताबड़तोड़ अर्धशतकीय पारी की बदौलत चेन्नई सुपर किंग ipl 2023 के सबसे बड़े स्कोर बना डाली। चेन्नई ने 20 ओवर में चार विकेट खोकर 235 रन का पहाड़ जैसा स्कोर खड़ा किया, जिसमें सबसे ज़्यादा रन चेन्नई के लिए अजिंक्य रहाणे के बल्ले से निकले। रहाणे ने उनतीस गेंदों पर इकहत्तर रन की पारी खेली थी। केकेआर की तरफ से कुलवंत कजोरलिया सबसे ज्यादा दो विकेट चटकाए। वरुण चक्रवर्ती और सुयश शर्मा को एक एक विकेट मिला। इतने बड़े स्कोर का पीछा करने उतरी कोलकाता नाइट राइडर की शुरुआत बेहद ही खराब रही। ओपनिंग करने आए एन जगदीशन और सुनील नारायण पहली और दूसरी ओवर में ही आउट हो गए। एन जगदीशन को तुषार देशपांडे ने रविंद्र जडेजा के हाथों कैच आउट कराकर पवेलियन भेजा। वहीं सुनील नारायण को आकाश सिंह ने क्लीन बोल्ड कर दिया। इन दोनों के आउट होने के बाद वेंकटेश अय्यर और नीतीश राणा बल्लेबाजी के लिए आए। दोनों ही शानदार फॉर्म में लग रहे थे, लेकिन दोनों पर इतने बड़े स्कोर का चेस करने का दबाव बढ़ रहा था। वेंकटेश अय्यर महज 20 रन बनाकर मोइन अली के बॉल पर एलबीडब्ल्यू आउट हो गए। वेंकटेश अय्यर ने 20 रन की पारी में दो चौका और एक छक्का लगाया। वहीं नीतीश राणा रविंद्र जडेजा की बॉल पर ऋतुराज गायकवाड़ को कैच थमाकर पवेलियन लौट गए। राणा ने 20 गेंदों पर 27 रन बनाए, जिसमें चार चौका और एक छक्का शामिल था। वेंकटेश अय्यर के आउट होने के बाद जेसन रॉय बल्लेबाजी के लिए आए। वहीं नीतीश राणा के आउट होने के बाद रिंकू सिंह बल्लेबाजी के लिए आए। आज जेसन रॉय शानदार फॉर्म में लग रहे थे। उन्होंने आते ही तीन बॉल पर तीन छक्का जड़कर अपना इरादा जाहिर कर दिया, लेकिन जेसन रॉय भी इस मैच को केकेआर को जिता नहीं पाई। रॉय ने 26 गेंदों पर इकसठ रन की ताबड़तोड़ पारी खेली, जिसमें पांच चौका और पांच छक्का शामिल था। वहीं रिंकू सिंह अंत के ओवर में शानदार बल्लेबाजी की। रिंकू सिंह नाबाद रहे तिरपन रन बनाकर, जिसमें तीन चौका और चार छक्का शामिल था। रसल बल्लेबाजी के लिए आए, वो मथीसा पथिराना की गेंद पर शिवम दुबे को कैच देकर पवेलियन लौट गए। उसके बाद बल्लेबाजी के लिए आए वाइस, वो भी तुषार देशपांडे के गेंद पर एलबीडब्ल्यू आउट हो गए। वाइस के बाद उमेश यादव बल्लेबाजी के लिए आए। उमेश यादव भी एम तीक्षणा के बॉल पर डेवन कॉनवे को कैच थमाकर पवेलियन लौट गए। इस तरह से अंत के ओवर में केकेआर के लगातार विकेट गिरने से केकेआर की टीम 20 ओवर में 8 विकेट खोकर एक सौ छियासी रन बना पाई और इस मैच को सीएसके ने उनचास रन से जीत लिया। सीएसके की तरफ से तुषार देशपांडे, महेश तीक्षणा ने दो दो विकेट चटकाए। मोइन अली, रविंद्र जडेजा, मथीसा पथिराना और आकाश सिंह ने एक एक विकेट चटकाए। इसी जीत के साथ सीएसके पॉइंट टेबल पर टॉप पर पहुंच गई है। अगर आप भी सीएसके के सच्चे फैन हैं तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।